C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 3 की हिंदी की ध्वनि पाठ्य पुस्तक वीणा।
पृष्ठ संख्या एक, इकाई एक, हमारा पर्यावरण। पाठ एक, सीखो। आनंदमयी कविता। फूलों से नित हंसना सीखो, भौरों से नित गाना, तरु की झुकी डालियों से नित सीखो शीश झुकाना। सीख हवा के झोंकों से लो, कोमल भाव बहाना, दूध तथा पानी से सीखो मिलना और मिलाना। सूरज की किरणों से सीखो जगना और जगाना, लता और पेड़ों से सीखो सबको गले लगाना। दीपक से सीखो जितना हो सके अंधेरा हरना, पृथ्वी से सीखो प्राणी की सच्ची सेवा करना। जलधारा से सीखो आगे जीवन पथ में बढ़ना, और धुएँ से सीखो हरदम ऊँचे ही पर चढ़ना। कवि श्रीनाथ सिंह।
पृष्ठ दो, बातचीत के लिए। एक, इस चित्र में क्या-क्या है? ये एक नदी किनारे का चित्र है। दो, इनमें से कौन-कौन सी वस्तुएँ प्रतिदिन हमारे आसपास होती हैं? तीन, उगते हुए सूरज को देखकर आपके मन में किस प्रकार के भाव आते हैं? चार, रंग बिरंगे फूल आपको कैसे लगते हैं?
पृष्ठ संख्या तीन। कविता की बात। एक, किससे क्या सीखें, मिलान कीजिए। इस पृष्ठ के बाईं तरफ़ कुछ चित्र दिए गए हैं। ये चित्र हैं सूरज, फूल, दीपक, भौरा, पेड़ तथा नदी। और चित्र के सामने हम इनसे क्या सीख सकते हैं ये दिया गया है। जैसे हंसना, जीवन में सदैव आगे बढ़ना, जगना और जगाना, अंधेरा दूर करना, गीत गाना तथा शीश झुकाना। अब आप इन चित्रों के साथ इन बातों का सही मिलान कीजिए।
पृष्ठ चार। दो, कविता में किससे सीखने की बात आपको सबसे अच्छी लगी? उसका चित्र बनाइए और नाम लिखिए।
तीन। पढ़िए और बताइए कि ये भाव कविता की किस पंक्ति में आया है। क। पेड़ों की झुकी डालियों से हमें ये सीखना है कि हमें हमेशा विनम्र रहना चाहिए। कविता की पंक्ति। रिक्त स्थान। ख। हवा के झोंकों से हमें सीखना है कि हम हमेशा कुछ न कुछ काम करते रहें। कविता की पंक्ति। रिक्त स्थान। ग। नदी नहर से हमें सीखना है कि जीवन आगे बढ़ने का नाम है और हमें आगे बढ़ते रहना चाहिए। कविता की पंक्ति। रिक्त स्थान।
पृष्ठ संख्या पाँच, कविता से आगे। एक, सूरज से जगना और जगाना सीखने की बात कही गई है। हम सूरज से और क्या-क्या सीख सकते हैं? कोई दो बातें लिखिए। क, रिक्त स्थान। ख, रिक्त स्थान। अब आप इन दोनों रिक्त स्थानों में वो बातें लिखिए जो हम सूरज से सीख सकते हैं। दो, लता और पेड़ों से एक दूसरे के साथ प्रेम और सद्भाव की बात सीखने के लिए कहा गया है। इनसे हम और क्या-क्या सीख सकते हैं? कोई दो बातें लिखिए। क, रिक्त स्थान। ख, रिक्त स्थान। तीन, हम सभी में कोई न कोई विशेषता अवश्य होती है। आप अपने सहपाठी की कौन सी बात सीखना चाहते हैं? यहाँ नीचे दिए गए रिक्त स्थान में आप वो बातें लिखिए।
पृष्ठ छह। भाषा की बात। शब्द, तरु, अर्थ, पेड़। शीश, सिर, पृथ्वी, धरती। हरना, दूर करना, पथ, रास्ता या मार्ग। एक, ऊपर दी गई सूची को ध्यान से पढ़िए। इनमें से कोई दो शब्द लेकर वाक्य बनाइए। रिक्त स्थान, क, ख। दो, दूध और पानी से सीखो मिलना और मिलाना। यहाँ मिलना और मिलाना रेखांकित शब्द हैं। रेखांकित शब्दों के समान कुछ और शब्द बनाइए। हंसना और हंसाना, खाना और खिलाना।
पृष्ठ सात, तीन, स और प वर्ण से प्रारंभ होने वाले शब्दों को कविता से खोजकर लिखिए। यहाँ पर दाहिनी तरफ़ स वर्ण के नीचे सीखो लिखा है और दाईं तरफ़ प वर्ण के नीचे पानी लिखा है। अब आप इन दोनों वर्णों से प्रारंभ होने वाले शब्दों को कविता से खोजकर इनके नीचे लिखिए। चार।
तालिका अ तथा ब में दिए गए शब्दों का उच्चारण कीजिए और इनमें अंतर पहचानिए। यहाँ पर दो तालिकाएँ दी गई हैं, तालिका अ तथा तालिका ब। तालिका अ के नीचे लिखे गए शब्द हैं पड़ा, बड़ा, अड़ना, उड़ना, कड़ाई, लड़ाई। और तालिका ब के नीचे लिखे गए शब्द हैं पढ़ा, बढ़ा, बढ़ना, पढ़ना, कढ़ाई, चढ़ाई।
पृष्ठ आठ, बूझो तो जाने। एक फूल एक फल है भाई, दोनों मिलकर बने मिठाई। बिना बाल की पूंछ लिए वह भाग रहा है, सब सोते वह रात रात भर जाग रहा है। काट काट कर कागज कपड़े खुश होता है और धरातल के नीचे घर में सोता है। आइए मिलकर गाएँ। आइए पाठ में पढ़ी गई कविता को हम सब मिलकर गाएँ।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 3 की हिंदी की ध्वनि पाठ्यपुस्तक वीणा। वाचन स्वर प्रवीण शर्मा और ऋचा सयाल, ध्वन्यांकन मयंक कुमार और विकास सांगवान, निर्माण सहयोग चेतना शर्मा, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.